हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं लोक शिक्षण संचालनालय म.प्र. भोपाल द्वारा जारी प्रश्न बैंक का सम्पूर्ण हल। ये प्रश्न बैंक वर्ष 2022-23 के लिए जारी की गई है। इसमें आज हम कक्षा 11वीं की भौतिक विषय की प्रश्न बैंक का संपूर्ण हल यहाँ पे देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर जरूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में 11वीं के सभी विषय की प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन की जो playlist है उनकी लिंक, लिंक दी गई है, वहां से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि हमने लगभग सभी विषय के प्रश्न बैंक का संपूर्ण हल हमारे यूट्यूब चैनल पर डाल रखा है, तो लिंक के माध्यम से आप देख लीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इसमें आज हम यहाँ पे, अ, अध्याय 3, जिसका नाम है सरल रेखा में गति, इसके अति लघुत्तरीय प्रश्नों को हल करने वाले हैं यहाँ पे हम। तो यहाँ पे हमारे पास जो अति लघुत्तरीय प्रश्न दिए हैं वो कुल 9 प्रश्न दिए हैं। इन 9 ही प्रश्न का आंसर अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो इसमें हमारे पास यहाँ सबसे पहले प्रश्न का ये आंसर है। तो आपको यहाँ से आंसर का सिर्फ स्क्रीनशॉट फटाफट लेते जाना है, क्योंकि अगर यहाँ पे सारे आंसर को मैं बोल के अगर बताऊँगा इतनी देर में काफ़ी लंबा वीडियो बनेगा, इसलिए आप फटाफट इनके स्क्रीनशॉट लेते जाइए या वीडियो को आप रोक कर नोट कर सकते हैं। तो शुरू, शुरू करते हैं। ये पहले प्रश्न का आंसर आपका यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद अब इसके बाद हमारे पास ये जो दूसरा प्रश्न है इसका आंसर यहाँ पे नज़र आ रहा है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। उसके बाद तीसरे प्रश्न का उत्तर दिख रहा है आपको यहाँ पे। फिर उसके बाद है हमारे पास ये चौथा प्रश्न। तो चौथे प्रश्न में ये यहाँ पे ग्राफ तक आपको पहले नोट कर लेना है। उसके बाद इससे आगे का ये जो सेकंड ग्राफ है इसे नोट कर लीजिए, और उसके बाद ये जो थर्ड ग्राफ है ये, तो इसमें कुल 3 ग्राफ बनाने हैं। ये तीनों ग्राफ आपको यहाँ से नोट कर लेने हैं। उसके बाद प्रश्न नंबर 5 का आंसर दिख रहा है आपको, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ से। और फिर प्रश्न नंबर 6 है इसी के नीचे, और फिर प्रश्न नंबर 6 के बाद यहाँ पे हमारे पास प्रश्न नंबर 7 का भी आंसर है। तो इसके फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए आप, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। उसके बाद हमारे पास है आठवां प्रश्न। आठवें प्रश्न में यहाँ पे ये प्रश्न है और इसका साथ में यहाँ पे उत्तर लिखा हुआ है।
इसी आठवें प्रश्न का कुछ भाग अभी यहाँ पे बचा हुआ है, तो ये आपको सबसे पहले आठवें प्रश्न का यहाँ पे ग्राफ नज़र आ रहा है। इस ग्राफ को आप यहाँ से बना लीजिएगा। फिर हम देखते हैं इससे आगे, इसी प्रश्न में यहाँ पे कुछ हिस्सा और लिखना है, तो ये भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ से। और फिर हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न यानी कि नौवें प्रश्न की तरफ। तो नौवें प्रश्न में आप यहाँ से प्रश्न को नोट कीजिए पहले, उसके बाद इसका जो ये ग्राफ है हमारे पास, ये हम देखने वाले हैं। यहाँ पे ये ग्राफ है, पहला चित्र है ये, और इसके बाद यहाँ पे हमारे पास जो दूसरा ग्राफ है वो दे रखा है। और इसी के साथ हमारे यहाँ पे अति लघुत्तरीय प्रश्न इस पाठ के कंप्लीट हो चुके हैं। अब इससे आगे के प्रश्नों के लिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए धन्यवाद।